राजस्थान में तीन महीने बाद होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर सियासी घमासान चरम पर है। खास तौर से सत्ताधारी Congress में होने वाले बड़े बदलाव आपको हैरान कर सकते हैं। प्रदेश में Congress सरकार को रिपीट करने के लिए सख्त कदम उठाए जाएँगे। टिकट वितरण के लिए Congress ने फार्मूला तय किया है कि सिर्फ जिताऊ प्रत्याशी को ही टिकट दिया जाएगा। इसके लिए एआईसीसी, प्रदेश प्रभारी और मुख्यमंत्री की ओर से तीन सर्वे कराए गए हैं। इस सर्वे में पाँच मंत्रियों और दस दिग्गज नेताओं सहित 45 मौजूदा विधायकों रिपोर्ट खराब पाई गई है। बताया जा रहा कि पिछले चुनावों में जिन Congress नेताओं को टिकट दिए गए थे, उनमें से करीब 120 नेताओं के टिकट बदले जाएँगे। वन टू वन संवाद में नेताओं के सामने रखा रिपोर्ट कार्ड। पिछले दिनों Congress के वॉर रूम में विधायकों से वन टू वन संवाद का कार्यक्रम रखा गया। इसमें Congress के सभी विधायकों के साथ पार्टी के प्रत्याशी रहे नेताओं को भी बुलाया गया। संवाद के दौरान मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा ने विधायकों और मंत्रियों को खरी-खरी सुना दी। कई विधायकों और मंत्रियों को साफ-साफ कह दिया कि आपके क्षेत्र में हुए सर्वे के दौरान आपकी रिपोर्ट खराब आई है, स्थिति सुधारें वरना टिकट नहीं मिलेगा। खराब रिपोर्ट वाले नेताओं में सरकार के कैबिनेट मंत्री भी शामिल हैं। खराब रिपोर्ट के चलते कई दिग्गज नेताओं को फील्ड में जाकर स्थिति सुधारने के प्रयास करने के निर्देश दिए गए हैं। शिक्षा मंत्री बीडी कल्ला, जलदाय मंत्री डॉक्टर महेश जोशी, कृषि मंत्री लालचंद कटारिया, जनजाति विकास मंत्री अर्जुन बामनिया का नाम शामिल है। इनके अलावा यातायात मंत्री बृजेंद्र ओला, अल्पसंख्यक मामलात विभाग के मंत्री सालेह मोहम्मद और सहकारिता मंत्री उदयलाल आंजना को भी निर्देश दिए गए। इन सभी दिग्गजों को क्षेत्र में अपनी स्थिति सुधारने के लिए ज्यादा से ज्यादा समय तक फील्ड में सक्रिय रहने को कहा गया है। तीन बार हुए सर्वे में इन दिग्गज नेताओं की परफॉर्मेंस ठीक नहीं आई है। Congress की ओर से कराए गए सर्वे के मुताबिक 45 मौजूदा विधायकों और हारे हुए 75 प्रत्याशियों की स्थिति खराब बताई गई है। ऐसे में इन विधानसभा सीटों पर प्रत्याशी बदलने जाने की तैयारी कर ली गई है। इन सीटों में भीनमाल, मेड़ता, पाली, बाली, सुमेरपुर, फलौदी, झुंझुनू, चाकसू, बगरू, धोद, झोटवाड़ा, आमेर, किशनपोल, झाडोल, डूंगरपुर शामिल हैं। इनके अलावा गढ़ी, कपासन, आहोर, अजमेर उत्तर, अजमेर दक्षिण, आसपुर, बड़ी सादड़ी, चित्तौड़गढ़ भी हैं। डूंगरगढ़, घाटोल, जैतारण, कुंभलगढ़, लाडपुरा, लूणकरणसर, मनोहर थाना, मावली भी इसमें शामिल है। उदयपुर शहर, रतनगढ़, सागवाड़ा, संगरिया, तिजारा, बहरोड, थानागाजी, बस्सी, दूदू, शाहपुरा, खंडेला, सिरोही और गंगापुर सिटी का भी इस लिस्ट में नाम है। सर्वे रिपोर्ट में जिन नेताओं की रिपोर्ट अच्छी आई है, उन्हें चुनाव की तैयारियों में जुटने का इशारा कर दिया गया है।
इन नेताओं में चार विधायक, आठ मंत्री और चार हारे हुए Congress प्रत्याशी शामिल हैं, जिन्हें चुनाव लड़ने की तैयारी करने का इशारा किया गया है। उनमें मंत्री ममता भूपेश, प्रताप सिंह खाचरियावास, खिलाड़ीलाल बैरवा, विश्वेंद्र सिंह, राजेंद्र यादव, टीकाराम जूली, डॉक्टर सीपी जोशी, रामलाल जाट जैसे दिग्गज नेता शामिल हैं। साथ ही विधायकों में रफीक खान, दानिश अबरार, हाकम अली, सुरेश मोदी और अशोक बैरवा के साथ हारे हुए प्रत्याशियों में रामेश्वर डूडी, रतन देवासी, डॉक्टर अर्चना शर्मा और धीरज गुर्जर शामिल बताए जा रहे हैं।